और राइट तो भई आज मैं आपको बताने वाल हूँ कि आपकी इंस्टाग्राम पर कोई भी फोटो हो या फिर वीडियो हो वो आपकी अचीव बाले फोल्डर में चली गई हो मतलब अचीव बाले सेक्षन पर चली गई हो और वो आपको मेंल नहीं रही हो और आप उसे रीक कर देना साथ मैं चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना सो बढ़ते हैं वीडियो की और तो सबसे पहले मैं यहां पर प्रोफाइल वाले आप्शन पर आ जाता हूं और भाई, आप देख सकते हैं यहां पर मेरी पांच फोटो आपको देखनी को मिल रही होंगी यहां पर ये वाली फोटो है और यहाँ पर मैं three dot पर क्लेक करता हूं और यहाँ पर मैं और वाली फोटो गायव हो जाएगी देख सकते हैं इह वाली फोटो गायव हो चुकी है अब यह वाली फोटो कहां बर गई है और उसे recover कैसे करना है मतलब बापस यदि आप लाना चाहते हैं तो फर इस trick को follow कीजिए तो सबसे पहले मैं आपको refresh करके भी दिखा देता हूँ देख सकते हैं यहां पर photos वो वाली मतलब जो हमने achieve करी थी वो यहां पर देखने को नहीं मिल रही अब बापस आपको कैसे लाना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ तो उपर की side में top पर आप देख सकते हैं यहां पर 3 line मिलेंगे आपको यहां पर click करना होगा देन आपके सामने काफी ज़दा option देखने को मिल जाएंगे तो यहां पर आपको एक option मिल रहोगा 4th number पर achieve तो आपको इस वाले option पर click करना है तो चलिए यहां पर मैं click कर देता हूँ जैसे ही मैंने click किया तो मैंने जितनी भी stories बगेर सेर की थी Instagram पर वो सभी देखने को मिल जाएंगी साइद आपको भी यही देखने को मिलेंगी इसके बाद आपको क्या setting करना है चलिए मैं आपको बता लेता हूँ तो उपर की side में सब सी उपर देख सकते है Stories Achieve लिखा है ठीक है यहां पर आपको click करना है और नीचे की side में आपको तीन option देखने को मिल जाएंगे Story Achieve, Post Achieve and Live Achieve आपको क्या बापिस लाना है जैसे कि हमें post लाना है हमारी photos थी तो यहां पर मैं बीच वाले option पर click कर दूँगा और जैसे ही दोस्तों मैंने यहां पर click किया तो मेरी दो photo है जो कि achieve हो गई थी धोके से जो कि अभी मैंने यह वाली photo जो है जानबुच कर की है आपको दिखाने के लिए तो यहां पर हम बापिस से recover करना चाहते है तो वो कैसे करेंगे चलिए मैं आपको बता देता हूँ तो सबसे पहले आपको उस photo पर click करना है जिससे आप बापिस लाना चाहते है जैसी कि मैंने इस photo पर click कर दिया है अब इसके बाद आपको उपर की side में three dot नजर आ जाएंगे मतलब तीन बिंदू आपको देखने को मिल रहे होंगे आप इस पर click कर दीजिए आपको एक option फिर से देखने को मिलेगा नीचे की side में so on profile आपको यहाँ पर click कर देना है and again आपको so on profile पर click कर देना हुगा इसके बाद दोस्तों back आ जाईए और आपके जितने भी photos या फिर वीडियो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे होंगे आप उन्हें इसी तरीके से बापिस ला सकते हैं चलिए मैं back आ जाता हूँ और भाई फिर से यहाँ पर photos तो देखने को नहीं मिली लेकिन भाई जैसे हम refresh करेंगे तो boom guys आप यहाँ पर देख सकते हैं वो photo हमारी बापिस आ जुकी है और इसी तरीके से आप और भी जादा photos और वीडियो को बापिस ला सकते हैं आसा करता हूँ दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा दोस्तों वीडियो पसंद नहीं हो तो वीडियो को लाइक कर देना साथ मैं चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि यहाँ पर मैं इंस्टाग्राम से रिलेटेड इसी तरीके का कंटेंट लाता रहता हूँ वैसे मेरी मुलाकात होगी आपसे फिर किसी नए वीडियो में तब तक के लिए आप अपने ध्यान रखिए एंड बाबाई